नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Poco C3 है या फिर C31 है, आप किस तरह से मोबाइल को Factory Reset कर सकते हैं। तो Factory Reset करने के लिए आपको करना क्या होगा कि यहाँ से इस तरह से स्क्रॉल कर लेना होगा और स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ सेटिंग का आइकन दिखेगा बैटरी के ऊपर, तो सेटिंग पे क्लिक कर लेना है। या फिर डायरेक्टली आप अपने मोबाइल के सेटिंग में भी जा सकते हैं। कहीं भी सेटिंग में जाने के बाद आप ऐसे स्क्रॉल करोगे तो सबसे ऊपर की तरफ अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने पे Factory Reset का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक कर लेना है। और जब Factory Reset करोगे तो यहाँ पे आपका सारा अकाउंट का जो डेटा है वो, वो इरेज हो जाएगा। गूगल अकाउंट में अगर कॉन्टैक्ट वगैरह है तो वो आपका रहेगा। तो इससे पहले आप बैकअप वाली वीडियो देख ली, देख करके बैकअप बना लीजिएगा। तो यहाँ पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे Factory Reset पे क्लिक कर लेना है। अब आपको वेट करना है टेन सेकेंड का, तो यहाँ पे मैं वेट कर लेता हूँ। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि बैटरी आपका कम से कम फिफ्टी परसेंट या फिर थर्टी परसेंट से ज़्यादा चार्ज होना चाहिए। नेक्स्ट कर लूँगा, वापस से यहाँ पे वेट करना है, तो मैं वेट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करोगे मोबाइल यहाँ पे आपका शट डाउन हो जाएगा और ऑटोमेटिक ऑन होगा। याद रखिए ये एक तरह का सॉफ्ट रीसेट होता है। अगर आप बटन वटन से करते हैं तो वो हार्ड रीसेट होता है। ओके, तो हार्ड रीसेट जनरली हम तब करते हैं जब मोबाइल का कोई फंक्शन प्रॉपर काम नहीं कर रहा हो या फिर आपके मोबाइल का पैटर्न लॉक आप खो खो चुके हो, तो पैटर्न लॉक रीसेट करने के लिए आप कर सकते हो। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप करूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एम आई यू आई का लोगो आ गया है। अब आपको थोड़ा देर इंतज़ार करना है। तो यहाँ पे आपका मोबाइल रीसेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना है और नेक्स्ट करके बाकी मोबाइल को आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके स्टार्ट कर लेना है। अब यहाँ पे फास्ट सेटअप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में एम आई का पोको का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो पोको के प्लेलिस्ट से वीडियो देख लीजिएगा। या फिर गूगल अकाउंट के साथ अगर सेटअप करना चाहते हैं उसकी भी वीडियो मैंने डाल रखी है, तो आप वीडियो को देख लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।